तांबे की अंगूठी धारण करते हैं, जाने इसका क्या है लाभ। बढ़ती उम्र होती है कम। तांबे का कड़ा पहनने से जोड़ों और गठिया का दर्द दूर रहता है, क्योंकि तांबे में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होने से कई तरह को रोगों से मुक्ति मिलती है और बढ़ती उम्र भी कम होती है। कहा जाता है कि आर्थराइटिस के रोगियों को कॉपर ब्रेसलेट जरूर पहनना चाहिए। हार्मोन्स की समस्या में आता है सुधार। तांबे के प्रयोग से शरीर शुद्ध रहता है, क्योंकि इसके पहनने से शरीर से सारा विष बाहर निकल जाता है। यह पाचन तंत्र समेत पेट की समस्याओं से भी निजात दिलाता है। इससे नाभि और हार्मोन्स की समस्या में भी सुधार होता है। दूर होता है वास्तु दोष। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार तांबे के बर्तन घर में होने से सुख शांति बनी रहती है। इसकी शुद्धता से सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। अगर घर का मुख्य द्वार गलत दिशा में बना है तो तांबे के सिक्के लटका दें, इससे वास्तु दोष खत्म हो जाता है। मन रहता है शांत। तांबे की अंगूठी पहनने से मन शांत रहता है, इसलिए जिसको ज्यादा गुस्सा आता है वह अगर अंगूठी पहने तो गुस्सा भी कंट्रोल में आ जाता है। ज्योतिष के अनुसार ये शांत प्रकृति का है और गर्मी दूर करता है। नकारात्मक विचार रहते हैं दूर। तांबे की अंगूठी पहनने से बुध और सूर्य से संबंधित समस्याओं का भी अंत होता है। बुध वाणी और मन को नियंत्रित करता है, जबकि सूर्य बुद्धि को नियंत्रित करता है। इससे नकारात्मक विचार मन में नहीं आते हैं। मान सम्मान होता है प्राप्त। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मान सम्मान प्राप्त करने के लिए ज्योतिष तांबे की अंगूठी धारण करने का उपाय बताते हैं। तांबे का संबंध सूर्य से माना जाता है और सूर्य यश और सम्मान का प्रतीक है। साथ ही अगर कुंडली में सूर्य दोष है तो मध्यमा यानी बीच वाली उंगली में अंगूठी धारण करना चाहिए।